हेलो जय हिंद दोस्तों, कैसे हो। आज लेकर आया हूँ अग्निवीर जीडी ट्रेडमैन के लिए most important M C Q twenty question. देख लीजिए, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है आपका एग्जाम में, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पीवीआर सीआर में रिपीट हुआ और इंडियन आर्मी में एक साल में बहुत ही ज़्यादा बार एग्जाम होता है, इसीलिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट हो जाता है। इसीलिए आप ज़्यादातर ज़्यादा पीवीआर सीआर का क्वेश्चन पढ़ो, क्योंकि वही क्वेश्चन रिपीट हो जाता है। इसीलिए आज लेकर आया हूँ सत्रह अठारह उन्नीस में बार बार रिपीट हुआ वही क्वेश्चन। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा तरह देख लीजिए, यहाँ पे आपका M C Q G K G S twenty question रहेगा, बहुत ही अच्छा बात है। और जिस बंदा पंद्रह जनवरी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो उसके लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है इसी क्वेश्चन। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा तरह पढ़ लीजिए। और जिस बंदा हमारा चैनल में नया हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, क्योंकि इसी तरह डेली के डेली क्वेश्चन मिलता रहेगा इसी चैनल में। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाए। तो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन आपका स्क्रीन में आ गया है, देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है। पहला नंबर क्वेश्चन है Sardar Sarovar project is on which river. देख लीजिए सरदार सरोवर प्रोजेक्ट कौन से नदी के ऊपर बनाया है, बता दीजिए, बना हुआ है। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा बार पूछा गया। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन बी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा। रिवर नद नदी से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर देता, तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका पूछा गया तो अब दे दिया। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, नर्मदा रिवर के ऊपर बना हुआ है सरदार सरोवर प्रोजेक्ट। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अजंता लोकेटेड which state. देख लीजिए अजंता गुहा कहाँ पर स्थित है, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन सी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है अजंता गुहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who become the first black president of South Africa. देख लीजिए दक्षिण अफ्रीका में पहले काला राष्ट्रपति कौन बना, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन दीजिए। तो दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी नेल्सन मंडेला होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Who was the second president in India. Very very important question है, तेरह नवंबर अग्निवीर का एग्जाम में पूछा गया था एक क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए, भारत में दूसरा राष्ट्रपति कौन थे, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन सी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा, option C is the right answer, Sarvepalli Radhakrishna ji होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which one of the following disease is caused by virus. Very very important question है, डिजीज से रोग से एक क्वेश्चन जरूर देता है आपका एग्जाम में। तो दोस्तों विटामिन से या रोग से जरूर देता है एक क्वेश्चन। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पढ़ लीजिए।
तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से कारण होता है, वायरस के कारण होता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे तो आप ऑप्शन देखकर ही बता दिया, हमारा जो अच्छा स्टूडेंट है वो तो ऑप्शन देखकर ही बता दिया। हमारा सभी स्टूडेंट ही अच्छा है, ऐसे नहीं है जो बुरा पढ़ता है, कम या बेसी पढ़ता है, लेकिन सभी अच्छा है, सभी मेहनत करते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए, चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप ऑप्शन ए को चुना तो बहुत अच्छा, जो कॉमन कोल्ड होगा सही आंसर, जो जुकाम होता है और भी होता है चिकन पॉक्स, पॉक्स आपका इन्फ्लुएंजा, ये सभी वायरस के कारण ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, blood pressure is controlled by which gland. देख लीजिए रक्तचाप किस ग्रंथि द्वारा नियंत्रण होता है, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट तो सभी है, लेकिन एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन सी को चुना, एड्रेनल ग्लैंड को चुना, उसका सही आंसर हो जाएगा option C is the right answer. तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले इंडियन आर्मी का एग्जाम क्लियर करने का एक ही तरीका है, वो पिछले फाइव ईयर का क्वेश्चन पढ़ो, आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। क्योंकि इंडियन आर्मी में एक साल में बहुत ही ज़्यादा बार एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेता है, इसीलिए बहुत सारे क्वेश्चन आपका रिपीट हो जाता है। पंद्रह सोलह का क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो जाता है, इसीलिए आप पिछले फाइव ईयर का क्वेश्चन पढ़ लिया तो आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। क्योंकि जो क्वेश्चन पंद्रह में पूछा जाता है वही क्वेश्चन सोलह में रिपीट होता है, जो क्वेश्चन सोलह में पूछा जाता है वही क्वेश्चन सत्रह में रिपीट होता है, ऐसे ही चलता रहता है। जिस बंदा नया है उसका जानकारी नहीं है, लेकिन हम पिछले फाइव ईयर से देख रहा हूँ किस तरह क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। इसीलिए हमारा टीम आपके लिए लेकर आया है दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार बीस के अंदर जितने भी ओरिजिनल पेपर हुआ था वो हमारा पास है, आप चाहे तो खरीद सकते हो। जस्ट एटी नाइन रुपया पेमेंट करके जस्ट एटी नाइन रुपया में मिल जाएगा फाइव ईयर का क्वेश्चन। तो दोस्तों जिस बंदा लेना चाहते हो इसी नंबर पे कॉल कीजिए, इसी नंबर पे कॉल करके पेमेंट प्रोसेस सभी जानकारी ले लीजिए। इसी नंबर आपके लिए कॉल टाइम अवेलेबल है, जब मन चाहे कॉल करके ले सकते हो। इसी नंबर डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है, वीडियो के लास्ट में कॉल करके ले लीजिए। तो दोस्तों मैं दिखा देता हूँ पीडीएफ किस तरह है। तो दोस्तों देख लीजिए ये आपका ए आर ओ जोरहाट का है, चाहे आप ए आर ओ जोरहाट से हो, चाहे आप A R O Narangi, A R O Silchar, Rangapur, A R O Jammu, A R O Ahmedabad, A R O Jamnagar, A R O Lucknow, A R O Katihar, कोई भी ए आर ओ से हो, मुजफ्फरपुर, ए आर ओ सिकंदराबाद, हैदराबाद, लखनऊ, कोई भी ए आर ओ से हो, सभी ए आर ओ का मिल जाएगा, अवेलेबल है इस तरह। और जिस बंदा को इसी नाम से नहीं है जरूर कॉल करके बता दीजिए आपका ए आर ओ का नाम अवेलेबल है क्या है तो ले लीजिए। तो दोस्तों हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा बात है। जस्ट एट्टी नाइन रुपया कीमत है। जी के जी एस मैथ रीजनिंग सभी मिल जाएगा। तो दोस्तों देख लीजिए किस तरह क्वेश्चन है। तो दोस्तों एक क्वेश्चन आप पढ़ लिया तो आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, बहुत ही हेल्प होगा आपका एग्जाम के लिए। तो दोस्तों जरूर डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उसी नंबर पे कॉल करके ले लीजिए, आप नया है तो। तो दोस्तों जरूर ले लीजिए, और जो बंदा ले लिया वो तोड़ मोड़ के खा लीजिए आप, इसी क्वेश्चन से आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा।
तो दोस्तों इसी नंबर पे कॉल करना होगा, आपके लिए कॉल टाइम अवेलेबल है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Duleep Trophy associated which sports. देख लीजिए दिलीप ट्रॉफी किस खेल से जुड़ी है, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे जिस बंदा यहाँ पे दिल जैसे साउंड दे रहा है, तो हमारा इंडियन को सबसे अच्छा कौन सा खेल है बताइए? सबसे अच्छा लगता है क्रिकेट खेल। तो दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? वो आपका क्रिकेट से संबंधित है। Option C is the right answer. Next question देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है hottest planet in solar system. देख लीजिए सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन डी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा वीनस होगा, शुक्र होगा सही answer. Option D is the right answer. Next question देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है the largest city of India is. देख लीजिए। तो दोस्तों बता दीजिए इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन बी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा मुंबई होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार जो दो हज़ार बाईस का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ मेजबानी किया जाएगा बता दीजिए। ये आपका अठारह में पूछा गया था, दो हज़ार अट्ठाईस FIFA World Cup held in, इस तरह आपका पूछा गया था अठारह में, इसीलिए ये क्वेश्चन दूसरा बार दे दिया। ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो दोस्तों बता दीजिए फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित किया जाएगा दो हज़ार बाईस में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन बी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा, कतार में आयोजित किया जाएगा। सभी बंदा ने तो ऑप्शन दे ही दिया होगा, इसका आ गया तो आप बहुत ही अच्छा तरह एक क्वेश्चन का राइट आंसर दे देना। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following river falls in Arabian Sea. देख लीजिए निम्नलिखित में कौन से नदी अरब सागर में गिरती है, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों कौन से नदी यहाँ पे अरब सागर में गिरती है? तो दोस्तों चार ऑप्शन में जिस बंदा ऑप्शन सी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन इसी तरह ही दिया हुआ था आपका ओरिजिनल पेपर में, तो दोस्तों इसी तरह ही दे दिया। तो दोस्तों ताप्ती रिवर होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है author of the legend of Lakshmi Prasad. देख लीजिए लक्ष्मी प्रसाद का लेखक कौन थे बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे जिस बंदा ऑप्शन ए को चुना, ट्विंकल खन्ना को चुना, उसका सही आंसर हो जाएगा। सॉरी यहाँ पे हिंदी ऑप्शन नहीं मिला, कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ ट्विंकल खन्ना होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है chemical formula of laughing gas. Very very important question है, ये आपका सत्रह अठारह उन्नीस में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया। आने वाला टाइम में आपका पंद्रह जनवरी एग्जाम में ये पूछा जाएगा, ऐसे चांस है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए।
हंसने वाला जो गैस है उसका रासायनिक सूत्र क्या है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन ए को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा एन टू ओ होगा सही आंसर, एन टू ओ होगा सही answer. Option A is the right answer. Next question देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, how many chamber of human heart. देख लीजिए मानव हृदय में कितने कक्ष है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे जिस बंदा ऑप्शन बी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा फोर चैम्बर होता है मानव हृदय में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which instrument is used to see heavenly bodies. देख लीजिए खगोलीय दूरी पिंडियों को देखने के लिए कौन से यंत्र का उपयोग किया जाता है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन बी को चुना, टेलीस्कोप को चुना, उसका सही आंसर हो जाएगा option B is the right answer. Next question देख लीजिए। तो दोस्तों इसी ट्वेंटी क्वेश्चन में जिस बंदा को पंद्रह प्लस क्वेश्चन आ गया, मान लीजिए जबरदस्त तैयारी चल रहा है उसी बंदा का, उसी तरह तैयारी करो, आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। क्योंकि ये ट्वेंटी क्वेश्चन ही आपका ओरिजिनल क्वेश्चन से उठा कर लेकर आए हूँ और इसी ओरिजिनल क्वेश्चन ट्वेंटी क्वेश्चन में आपका पंद्रह सोलह सत्रह क्वेश्चन आ गया है, तो बहुत ही अच्छा तैयारी चल रहा है। ऐसे मत सोचो अरे तो सिंपल क्वेश्चन आ गया, यही क्वेश्चन आता है, बहुत अच्छा तैयारी चल रहा है, आप इसी तरह ही तैयारी करो। और जिस बंदा पी डी एफ अभी तक नहीं लिया फाइव ईयर का, और डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उसी नंबर पर कॉल कीजिए और ले लीजिए। वीडियो के लास्ट में कॉल कीजिए, आपको टेन मिनट के अंदर ही चला जाएगा, पेमेंट के टेन मिनट के अंदर ही चला जाएगा, कोई धोखाबाजी कोई फ्लोटिंग नहीं होगा, पेमेंट के टेन मिनट के अंदर ही चला जाएगा वो पी डी एफ। तो दोस्तों जरूर कॉल करके ले लीजिए पेमेंट करके। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Pure form of carbon is. देख लीजिए कार्बन का शुद्धतम रूप है क्या है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन डी को चुना, डायमंड को चुना, हीरा को चुना, उसका सही आंसर हो जाएगा option D is the right answer. Next question देख लीजिए, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, where is the forest research institute located. देख लीजिए वन अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे जिस बंदा चुनिए, चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जिस बंदा ऑप्शन बी को चुना, देहरादून को चुना, उसका सही आंसर हो जाएगा option B is the right answer. Next question देख लीजिए, अठारह नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following substance is magnetic. देख लीजिए निम्नलिखित में कौन से पदार्थ चुंबकीय है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन दीजिए। यहाँ पे थोड़ा गोलमाल लग जाएगा लेकिन कोई टेंशन का बात नहीं है, आपके लिए हम है अच्छा तरह समझ दूंगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर लकड़ी जो वुड, ये चुंबकीय नहीं है, रबर ये तो नहीं है, आयरन ये बता दीजिए, और गोल्ड, गोल्ड चुंबक नहीं लगता। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा आप देखकर ही बता दीजिए। तो दोस्तों इसका right answer option C iron चुंबकीय है, गोल्ड नहीं है।
तो दोस्तों यहाँ पे option C is the right answer. Next question देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पंडित शिव कुमार शर्मा एसोसिएटेड। देख लीजिए पंडित शिव कुमार शर्मा किससे साथ संबंधित है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जिस बंदा ऑप्शन डी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा, option D is the right answer. संतोष से साथ संबंधित है शिव कुमार शर्मा का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Currency name of South Africa. देख लीजिए दक्षिण अफ्रीका का मुद्रा का नाम क्या है बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप बता दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे जिस बंदा ऑप्शन सी को चुना उसका सही आंसर हो जाएगा, अफ्रीकन रॉन्ड होगा सही आंसर। ऑप्शन देखकर ही तो मर दिया, कोई बात नहीं, ऑप्शन सी होगा सही आंसर। तो दोस्तों ट्वेंटी क्वेश्चन कैसे लगा जरूर कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, और इसी ट्वेंटी क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन आता है वो भी बता दीजिए। और जिस बंदा अभी तक पीडीएफ नहीं लिया इसी नंबर पे कॉल करके ले लीजिए, यही पीडीएफ से आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, यही क्वेश्चन आपका रिपीट होगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो दोस्तों जरूर ले लीजिए, जिस बंदा अभी तक नहीं लिया वो जरूर कॉल कीजिए वीडियो को लास्ट में, और जिस बंदा ले लिया वो तोड़ मोड़ के खा लीजिए। Thank you, जय हिंद।